नमस्कार दोस्तों, अमित की रेमेडीज़ में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे कौड़ियां जो होती हैं वो हमें मालामाल बना सकती हैं। दोस्तों, छोटी कौड़ी, बड़ी कौड़ी, कई तरह के कौड़ियाँ होती हैं जो हमें फाइनेंशियली बहुत स्ट्रांग बना सकती हैं और भी बहुत तरीके से हमें फ़ायदा पहुंचा सकती हैं। तो इसके बारे में पूरी डिटेल में जानते हैं, आइए। तो दोस्तों, कौड़ी जो है वो सबसे पहले आपको बताऊं कि समुद्र में मौजूद एक जीव होता है जिसका ये कवच माना जाता है। तो कौड़ी जो है वो वहाँ से हमें मिलता है। कई तरह की कौड़ियाँ होती हैं, लक्ष्मी कौड़ी, पीपल कौड़ी, पीली कौड़ी, नीली कौड़ी, लाल कौड़ी, काली कौड़ी, कई तरह की कौड़ियाँ जो हैं वो होती हैं। तो इसमें जो है सबसे ज़्यादा शुभ माना जाता है तो वो काली कौड़ी है, ये बेहद शुभ माना जाता है। कौड़ी को माता लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। लक्ष्मी जी की पूजा के दौरान आप देखेंगे कि हम सभी जो हैं वो कौड़ी का इस्तेमाल करते हैं। कौड़ी जो है वो सुख और सृजन का प्रतीक माना जाता है। दीपावली में स्पेशली लक्ष्मी जी की पूजा के दौरान जो है हम kauriyo ki पूजा करते हैं। ये आप भी करते हैं, मैं भी करता हूँ, तो हम सभी जानते हैं। इसका इस्तेमाल शादी समारोह में भी होता है, उसके जो नियम होते हैं उसमें कौड़ी का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही अगर इसे बच्चों को कमर में बांध दिया जाए तो नज़र नहीं लगती उनको। साथ ही दोस्तों, इसका इस्तेमाल करने के लिए और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जैसे मैं आपको बताऊं कि जब नया घर आप बनाते हैं तो भूमि पूजन होती है, तो भूमि का जो नींव रखा जाता है, भवन का, भूमि का सॉरी भवन का जो नींव रखा जाता है, तो उसमें बाकी सामान और भी बहुत सारी चीज़ें पंडित जी डालते होंगे, उसमें पांच कौड़ी भी रखा जाता है। ये वास्तु के लिहाज से रखा जाता है। इससे होता है यह है कि आपके भवन की सुरक्षा होती है। साथ ही दोस्तों, हाथ में या गले में तीन कौड़ी बांध कर रखने से बुरी नज़र कभी नहीं लगती। साथ ही किसी भी तरह का संकट आप पर नहीं आता, आपकी रक्षा होती है हर तरह के संकटों से। साथ ही दोस्तों, नया घर खरीदते अगर आप हैं, बना बनाया नया घर अगर आप खरीदते हैं तो घर के मेन गेट पे नौ कौड़ियाँ बांधकर आपको रखना चाहिए, बांधकर टांग देना चाहिए। ये बहुत ही शुभ होता है, बहुत ही लाभकारी होता है। नया वाहन, बाइक, कार, ट्रक, कोई भी तरह का वाहन अगर आप खरीदते हैं तो उसमें लाल कपड़े में ग्यारह कौड़ियाँ बांध कर रखें, इससे दुर्घटना से आपकी रक्षा होती है। साथ ही दोस्तों, आपको आगे मैं बताऊं कि अगर कभी रास्ते में कौड़ी मिले तो उसे ज़रूर उठा कर ले आएँ। ये बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है, ये भाग्य उदय होने वाला लक्षण माना जाता है। इसे क्या करें, आप वहाँ से उठाएं, घर ले आएँ और पूजा घर में या तिजोरी में इसे रख दें।
जब कभी भी रास्ते में अगर आपको ये मिलता है तो याद रखिएगा कि, कि नॉर्मल नॉर्मली जो है ये नहीं मिलता है किसी को। अगर आपको मिलता है, आपने देखा रास्ते पे पड़े, तो आप समझ जाइए कि आप बहुत ही ज़्यादा नसीबदार इंसान हैं और ऊपर वाले की कृपा आप पे हो रही है, तो उसे उठाकर ले आएँ। साथ ही दोस्तों बताऊँ कि जेब में या पर्स में अगर आप कौड़ी रखते हैं तो इससे आपको नज़र भी नहीं लगती और आपके जेब में हमेशा धन का आगमन होता रहता है। साथ ही दोस्तों पाँच कौड़ी आप अगर अपने जहां आपका दुकान है या जिस भी तरह का आप बिज़नेस करते हैं वहां के जो जिसमें आप अपना जो आपका पैसा वैसा आप जिसमें रखते हैं उसमें अगर आप पाँच कौड़ी रखते हैं तो आपके बिज़नेस में वृद्धि होती है, हमेशा आपको धन लाभ होता रहता है। साथ ही आपके बिज़नेस को किसी की नज़र भी नहीं लगती। घर, फैक्ट्री, दुकान, ऑफिस, इन सब में लाल कपड़े में कौड़ी बांधकर हमेशा रखना चाहिए, इससे आपको लाभ मिलता है। दोस्तों सिद्धि की हुई कौड़ी यानी कि अच्छी क्वालिटी की जो कौड़ी होती है उसे घर ले आएँ, धूप अगरबत्ती दिखा के उसे धो धा के पहले फिर धूप अगरबत्ती दिखा के उसे सिद्ध कर लें। उसके बाद उसे चांदी के डिब्बे में डालकर आप पूजा स्थान में रखें या फिर तिजोरी में रखें। इससे बहुत ही कमाल का फ़ायदा, कमाल का लाभ आपको मिलता है। लेकिन आपको ध्यान देना होगा कि जो कौड़ी है वो अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए, शुभ कौड़ी होनी चाहिए। अशुभ कौड़ी किसे कहते हैं? जो टूटी फूटी होती है, जो खंडित होती है, तो इस तरह की कौड़ी नहीं चलती है। ये बात आपको ध्यान देना होगा। तो दोस्तों कौड़ी से जुड़ी ये कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं जो अगर हम मान के चलते हैं, हम फॉलो करते हैं विश्वास के साथ, तो वास्तु के हिसाब से वास्तु ये कहता है कि ये हमें मालामाल बना सकता है, हमें जीवन में सुख समृद्धि दिला सकता है, हमें हर तरह के संकटों से बचा सकता है, परेशानियों से बचा सकता है। और ये तो हम सभी जानते हैं कि जैसा मैंने आपको कहा कि लक्ष्मी जी की पूजा के दौरान हम दीपावली में कौड़ी की पूजा करते हैं, तो अब जब हम भगवान की पूजा के दौरान कौड़ी की पूजा करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि ये काफ़ी शुभ है, तभी तो हम करते हैं। तो दोस्तों मेरी इन बातों को अगर आप फॉलो करते हैं, इन चीज़ों को आप मानते हैं, इन चीज़ों को फॉलो करते हैं, जैसा मैंने आपको बताया वैसा आप करते हैं, तो आप अपने जीवन में माला माल खुद को देखिएगा, सुख समृद्धि अपने जीवन में आप देखिएगा, हर तरह की खुशियाँ आप देखिएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए टाटा।